Hello Everyone, Welcome to Online Education Channel आज इस वीडियो में ELP CBD2 एक जाम के बारे में डिस्कस करेंगे हम एक वीडियो सीरीज लेके आ रहे हैं जो हर ट्रेड के लिए मतपूर है तो आज हम इस वीडियो में ट्रेड डिजल मेकलिंग के बारे में जानेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप इस चैनल पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो तो चलिए देखते हैं पहला कोश्चन पहला कोचन है दीजल इंजल का निर्माड कितने इस ट्रोक के संस्करोड में किया जाता है आप लोगा एक प्रपागा टेस्टे चला है नेस्ट कोचन है दीजल चक का अविस्कार किसों ने किया था रूडॉल्फ डिजल ने रूडॉल्फ डिजल ने किस ने किया था और सबसे वड़े विच्ट के सबसे बड़े डिजल इंजन वाट सिल वाट सिला मरीन का आउटपुट कितनी मेगावाट का है विश्ट के सबसे बड़े डीजल इंजन वार्ट सीला मरीन का आउटपूट कितने मेगावाट का है कितने मेगावाट का है ओप्सन सी साट मेगावाट का है कितने साट मेगावाट का नेक्स्ट कोश्चन है डीजल इंजन किस प्रकार के इंजन का उधारण है दीजल इंजन किस प्रिकार के इंजन का हुदारण है अंतर दहन इंटरलन कमबंशन इंजन का हुदारण है दीजल इंजन जो है इंटरलन कमबंशन इंजन का हुदारण है चाहिए नेक्स कोचन देखते है नेक्स कुछने डीजल इंजन का संपीडन तापमान कितना होता है कितना होता टमप्रेचर आप्शन भी 650 से 800 फेरेनाइट 650 से 800 फेरेनाइट होता है आको 750 डिगरी सेटनिक रेट मिले भी तो भी आप्शन में आप लगा सकते हैं पिछले डेलबे एकजाम में 750 डिगरी दिया था नेक्स कुछन है दीजल इंजन का उच संपीडन अनपात कितना होता है ऑप्शन सी इसका एंसर होगा 11 रेशियो 1 से 20 रेशियो 1 तक चाहिए नेक्स कुछन देखते है डीजल इंजन का संपीड़न अनपाद कितना परवर्थ सील होता है 40-45, option C, इंसका एंसरुगा, option C next question है, डीजल इंजन का संपीड़न का अनपाद कितना परवर्थ सील होता है sorry, वही question repeat हुगा ये next question है रीमर किस धातु के समानता बना जाते हैं ओजारे मिश्दातु option D option D चले next देलते हैं milling machine पर कटाई क्रिया में कटर को ठंधा रखने के लिए कटर को ठंधा रखने के लिए निम लिखित में किसका प्रियोक किया आता है बहुत important question है कटाई तरलोका next question है इंजन अत्यधिक आवाज करने का प्रमुक कारण निम में से क्या होता है option E होगा गजपीन और छोटा बेरिंग घिसने के कारण इंजन अत्यधिक आवाज करता है किसके कारण करता है गजपीन और छोटा बेरिंग घिसने के कारण आप लोग के एक बात और बता दूँ कि आप लोग जो भी तियारिक हैं to the point पढ़ें पूरा पढ़ने बैठ जाएंगे तो एक महीने में कुछ भी नहीं हो पाएगा इसलिए जो भी पढ़ें स्वालिद पढ़ें चलिए next question देखते है इन्यन दोरा अतिदी कुवा निकासी होना निमन में उसे क्या होना दर्शाता है जलका option C इनस का जलना होगा option C दहन चेमबर तेल का जलना इसलिए जलना होगा next question निम लिकीत में जे कौन सा एक दहन प्रकार नहीं है दहन प्रकार नहीं है अपगात दहन option D इसका नहीं है option D नहीं है जलन का प्रकार next question है दीजल का सापेची गुरुत कितने तक होता है دीजल का आपेची गुरुत कितने तक होता है option C इसका इसवाग 0.82 से 0.95 तक next question है diesel में कितने प्रतिस्धात कारवन पाया जाता है डीजल में कितने परिशत कारण पायाता है option C stage अंसर होगा 85-88 परिशत तक चले next जिकते हैं डीजल में कितने परिशत परिशत कारण पायाता है डाबल हो गया 85-88 परिशत तक next है नीम बिलिंगें कौन सा रोलिंग और यावग बेरिंग का परकार है निमली कीद में से कौन सा एक rolling available का बेरिंग का प्रकार है बाल बेरिंग, कौन सा बाल बेरिंग, option B निमली कीद में से किस बेरिंग को एंटिक, फ्रिक्षन या प्रतिघर्षन बेरिंग करते हैं बहुत अच्छा question है किस bearing को entry friction या प्रतिघर्शन बेरिक करते है option B इसका answer होगा rolling aware bearing को rolling aware bearing को करते है next question है सभी gear सदार तक किस धातु के बने होते है जो gear होते हैं किस धातु के बने होते है धलवा लोहा या इस पात का gear किस के बने होते हैं धलवा लोहा इस पात का पिस्टन जिसका बनाता है पिस्टन वह एलमुनियों का ना होता है यह पिछली एलपी एकजाम में आयूए है इसलिए ध्यान से इस वीडियो को करें जिसमें आप लोग को आने वाले एलपी एकजाम के लिए जो भी कोश्चन है आसानी से आप लोग कर पाएं निम लिखित में कौन सा सिलिंडर पिस्टन के दाप के कारण होने वाली हानी कौन सी यह सिलिंडर में पिस्टन के दाप के होने कारण हानी होती है चोक के कारण हां नहीं होती है निवनीख में किस इंजन का वाटर कुल होता है निवनीख में किस इंजन का वाटर कुल होता है फोर रिष्टोक इंजन का वाटर कुल होता है फोर रिष्टोक इंजन का वाटर कुल होता है किस इन्जन के प्रत Black चक्र में एक Power इस्टोक होता है two इस्टोक इन्जन में प्रतिक इस्टोक में एक Power इस्टोक होता है निमनिट में कौन सा एक Law drive पदार्थ नहीं है ईवजार एलम Україम, क्या है ? उजार एलम 고양िम लॉफ डाई पदार्थ नहीं है नेक्स्ट कोच्छन निम निम्टेक कौंसा एक लॉफ डाई पदार्थ नहीं है कोच्छन रिपीट हो गया है नेक्स्ट कोच्छन है लेड एसीड बैटरी में कौन सा एलेक्ट्रोलाइट प्रियोग होता है लेड एसीड बैटरी में कौन सा एलेक्ट्रोलाइट प्रियोग होता है सेल्फियूरिक एसीड कौन सा सेल्फियूरिक एसीड ओफशन ए इसका एंसर होगा निस्ट है तापमान विद्धी होने से पदार्थ की लोक्रोमत्र कम होगी क्या होगी विद्धी होगी, स्वरी, विद्धी होगी, option B इसका एंसर होगा, next question है, तापमान में विद्धी होने से कार्व का प्रतिरोद, तापमान में विद्धी होने से कार्व का प्रतिरोद क्या होता है, घटा है, क्या होता है, option B इसका एंसर होगा, option B, next question है, डीजल इंजन की गु से कुसे वणित की जाते है सी टेन नंबर से सिटेनघान कालेट में एथलीन गलायको lin आपनों के लिए किसी ने किसी एक टेड का से इंप्रट्र एक कोस्चन लेके आयंगे तो चलिए अगले वीडियो में धन्यवाद